दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कैसे आप अपने कैमरा को आपके मोबाइल के साथ में वायरलेसली कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपकी जो पिक्चर्स हैं वो इंस्टेड ऑफ ये छोटे स्क्रीन की बजाय आप बड़े स्क्रीन के ऊपर अपनी फ़ोटोज़ को देख पाएंगे। और अगर आपने कोई भी गलती की फ़ोटोशूट में in terms of lighting, in terms of focusing, in terms of white balance, तो यहाँ जब आप बड़े स्क्रीन पर देखेंगे तो वो आप सारे करेक्शन कर सकते हैं। उसके अलावा पिक्चर्स जो भी आपको सेलेक्ट करनी है, बेस्ट पिक्चर्स, वो कमांड भी आपको सारे यहाँ मिल जाएंगे। आप पूरा डेटा भी देख पाएंगे, कितना अपर्चर रखा है आपने, कितना शटर स्पीड रखी है और कितनी आईएसओ रखी है। तो ये सारी चीज़ें आपको आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे मिल जाएंगी बगैर किसी तार को जोड़े हुए। तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। अब दोस्तों आगे बढ़े उसके पहले मैं आपको कुछ बात बताना चाहूँगा। देखिए, जब भी हम अपने मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हैं एज अ स्क्रीन, तो यहाँ पर आप कहेंगे कि सर आप तो जब भी फ़ोटो शूट करते हो तो आप जो है tethered shooting करते हो, यानी कि आप अपने कैमरा को एक टेदर केबल से जोड़ते हो लैपटॉप के साथ और फ़ोटो शूट करते हो ताकि वो बड़े स्क्रीन पे दिखाई दे। तो बिल्कुल सही है दोस्तों, मैं ऐसे ही शूट करता हूँ। तो अब आपके दिमाग में उठ, ये सवाल उठेगा कि मोबाइल स्क्रीन पे हमें एडवांटेज क्या है जबकि हमारा बड़ा स्क्रीन पे हम पिक्चर ऑलरेडी देख पा रहे हैं। तो होता ही है दोस्तों, जब आप कमर्शियल photography करते हैं तो आप आप अकेले शूट नहीं कर रहे हैं, वहाँ आपका क्लाइंट होता है, कई बार क्लाइंट की टीम होती है, कई बार आपकी भी टीम होती है जो सारी फ़ोटो शूट पर नज़र रखती है। तो जैसे ही मान लीजिए अब आज हम एक शूट कर रहे हैं, यहाँ पर एक छोटा सा वैसलीन का आप देख पा रहे हैं डब्बी है, इसको हम शूट कर रहे हैं। तो अब होता ही है दोस्तों, जब आप फोटो शूट करते हैं तो सब लोग जो है ना, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ शूट कर रहा हूँ तो यहाँ पर चार पांच लोग खड़े हो जाते हैं और स्क्रीन के ऊपर देखने लगते हैं कि भैया शॉट कैसा है, कुछ भी चेंजेस कराने हैं। तो एज अ फोटोग्राफर आपको थोड़ी सी इनकन्वीनियंस होती है, आपको थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेशन लूज होता है और आप जो है अपने फ़ोटो शूट पे फोकस करने की बजाय आप लोगों को हैंडल करने में लगे होते हैं कि भाई यहाँ से आप हटिए स्क्रीन के ऊपर, मैं यहाँ शूट कर रहा हूँ। अब उसमें उनकी उनकी भी गलती नहीं होती है, लेकिन अगर आप अपने मोबाइल के स्क्रीन को आप वायरलेसली कनेक्ट कर देंगे आपके कैमरा के साथ में, तो जितने भी क्लाइंट्स हैं वो अपने मोबाइल के ऊपर आसानी से जो है कोई कहीं भी बैठा है वहाँ पर वो एक्सेस कर पाएगा। मान लीजिए आपका क्लाइंट है तो उसको स्क्रीन के ऊपर या लैपटॉप के ऊपर खड़े होने की ज़रूरत नहीं है, वो अपनी चेयर पे बैठे बैठे भी आप उसके मोबाइल में सारी पिक्चर्स आ रही हैं। और एज अ फोटोग्राफर भी कई बार क्या होता है कि ज़रूरी नहीं कि स्क्रीन आपके पास में ही हो, कई बार आपका एडिटर थोड़ा दूर बैठा हुआ है स्क्रीन के ऊपर, तो आप फोटोज़ ले रहे हैं, तो मान लीजिए मैंने यहाँ से पिक्चर शूट की तो आसानी से मैं अपने स्क्रीन के ऊपर जो है उस पिक्चर को यहाँ देख पाऊंगा, देख पाऊंगा भाई मेरा फोकस वोकस ठीक आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पिक्चर में क्लैरिटी है कि है कि नहीं, हर चीज़ इन फोकस है कि नहीं शार्पली, तो वो सारी चीज़ें मैं चेक कर पाऊँगा। अब सवाल ये उठता है कि इसे हम करें कैसे। तो यहाँ पर दोस्तों दो चीज़ों की बहुत इंपॉर्टेंस है। सबसे पहले दोस्तों आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा, कैप्चर वन। अब कैप्चर वन आपको कहाँ मिलेगा दोस्तों, तो मैंने उसका लिंक लगा दिया है, आप website पे जाइए कैप्चर वन डॉट कॉम पे, और वहाँ आपको 30 डेज़ का ये सॉफ्टवेयर एकदम फ्री मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको ये सॉफ्टवेयर अपने लैपटॉप के ऊपर जो है वो डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके बाद जो दूसरा स्टेप है वो ये है कि आप अपने मोबाइल के अंदर दोस्तों यहाँ पर एक ऐप आती है कैप्चर पायलट की, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये आइकन है कैप्चर पायलट का। तो वहाँ पर आप जाइए ऐप स्टोर के अंदर और वहाँ पर आप जाके जो है इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। जब आपके पास में ये ऐप आपके मोबाइल पे आ जाएगी तो ये प्रोसेस जो है पूरा आसान हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख रहे हैं मैंने अपने मोबाइल में जो है कैप्चर पायलट को डाउनलोड कर लिया इस ऐप को, और मेरा जो आप कंप्यूटर है यानी कि मेरा जो लैपटॉप है वहाँ पर भी जो है कैप्चर वन डाउनलोड हो चुका है। अब दोस्तों हम इस ऐप को ओपन करें उसके पहले आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात का ध्यान रखना है, वो ये कि जब भी आप इस तरह की शूट कर रहे हैं तो वहाँ पे जो है आपका वाईफाई इंटरनेट कनेक्शन होना बहुत ही ज़रूरी है। अब ज़रूरी नहीं कि आपके कैमरा के अंदर वाईफाई कनेक्शन हो, बट अगर आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप है वहाँ पर वाईफाई से वो जुड़ा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो सॉफ्टवेयर यानी कि कैप्चर वन मैंने अपने लैपटॉप के अंदर डाउनलोड किया है वो वहीं से जो है कनेक्ट करता है आपके मोबाइल के अंदर। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप इस तरह की शूटिंग कर रहे हैं वहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन होना बहुत ही ज़रूरी है, स्पेशली वाईफाई। तो अब आपको जो नेक्स्ट स्टेप रहेगा वो रहेगा दोस्तों कि सबसे पहले हमें देखिए यहाँ से जो है कैप्चर वन पायलट को जो है मैं प्रेस करूँगा, देखिए इस तरह से, और ये हो गया है ऑन। अब दूसरी चीज़ जो हमें ध्यान रखनी है दोस्तों वो है कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक सिंबल आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कैमरा का, वहाँ पर आप क्लिक कीजिए और नीचे आप देख पाएंगे जब मैं नीचे आता हूँ तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कैप्चर पायलट, तो आपको कैप्चर पायलट पे क्लिक करना है। इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर दोस्तों देखिए नीचे आप देख पा रहे हैं स्टार्ट सर्वर, तो आपको स्टार्ट सर्वर पे क्लिक करना है इस तरह से। तो मैंने स्टार्ट सर्वर पे क्लिक कर दिया है, ऑलरेडी मेरा वाईफाई ऊपर से ऑन है। जैसे मैंने दोस्तों यहाँ पे क्लिक किया है, यहाँ पर दिखा रहा है लोकल सर्वर्स के अंदर कैप्चर पायलट, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। जैसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ दिखा रहा है नो इमेजेस, बट इसका मतलब यह है कि अब मेरा जो कैप्चर पायलट है वो अब लाइव शूटिंग के लिए तैयार हो गया, यानी कि अब जो मेरा मोबाइल का स्क्रीन है वो एक तरह से बड़ा स्क्रीन बन चुका है। चलिए एक मैं पिक्चर लेता हूँ आपके सामने, आप खुद देख पाएंगे। मैं फ़िलहाल देखिए इसको इस तरह से यहाँ पर मेरे मोबाइल को रख देता हूँ, आपको समझाने के लिए देखिए इस तरह से रख दिया है मैंने। चलिए अब लेते हैं पहला शॉट और देखते हैं क्या हमारी पिक्चर्स जो है इस मोबाइल स्क्रीन पे आ रही है कि नहीं। तो लेता हूँ मैं पहला शॉट। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने ले लिया है पहला शॉट और आप देख रहे हैं कि वहाँ पर भी पिक्चर आई है, साथ साथ जो हमारा मोबाइल का स्क्रीन है दोस्तों यहाँ पर भी जो है देखिए इस तरह से फ़ोटो आ गई है। अब यहाँ पर आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं, जैसे कि अगर मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो आप देख पा रहे हैं ये सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है कि भाई कितने कितना मैंने अपर्चर रखा है, कौन सा लेंस यूज़ किया, सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है। यहाँ मैं देख पा रहा हूँ कि भाई फोकस इसमें ठीक है कि नहीं। और देखिए मैंने अपने हाथ में इस वक्त जो है उठा लिया है इस तरह से अपना मोबाइल, और मैं इस तरह भी इसको पोर्ट्रेट मोड में भी देख सकता हूँ और लैंडस्केप मोड में भी। तो यहाँ से आपको पता चलता है दोस्तों कि आपकी फोकस इसमें कैसा है, आपके कलर्स कैसे आए हैं और इसकी जो ओवरऑल जो इसकी आ, आ, जो भी इसमें गलती आपने की है वो आप बड़े स्क्रीन पे करेक्ट कर पाएंगे, ना कि जैसे कि जब आप छोटे स्क्रीन पे देख रहे हो तो आपको सब पता नहीं चलता कि आपकी फ़ोटो एक्चुअल में कैसी आ रही है दोस्तों। अब दूसरा एडवांटेज जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाई आपके पास में तो ऑलरेडी एक बड़ा स्क्रीन आप शूट कर रहे हैं, तो अगर आपका क्लाइंट है तो क्लाइंट को ज़रूरी नहीं कि इस स्क्रीन के ऊपर वो खड़ा रहे, वो अपने आराम से सोफे पे बैठा है, आपसे दूर बैठा हुआ है, उसके मोबाइल के ऊपर भी जो है ये पिक्चर्स आती रहेंगी। मान लीजिए चार लोग बैठे हैं तो चारों के मोबाइल में आप कैप्चर पायलट डाउनलोड करवा दीजिए और बस आपको कुछ करना नहीं है। यहाँ पर इस तरह से जो है आपको अपना ये देखिए इस तरह से, और ये देखिए पिक्चर हमने शूट की और आप देखिए यहाँ पर एक और हमारा पिक्चर, ये देखिए एक और क्लिक होके आ गया है। यहाँ पर आप इसको जूम इन जूम आउट कर लीजिए। अगर आपको कैमरा की सेटिंग्स भी चेंज करनी है वो भी आप यहाँ से कर पाएंगे, लेकिन उसके लिए I think थोड़ा सा इसका पेड वर्जन है, थोड़ी सी एक्स्ट्रा फीस चार्ज करते हैं। तो यहाँ से आप अपना आईएसओ भी चेंज कर पाएंगे, आप शटर स्पीड भी चेंज कर पाएंगे, आप अपर्चर भी चेंज कर पाएंगे। तो ये एक छोटा सा वीडियो था दोस्तों उन सभी फोटोग्राफर्स के लिए जो लोग कमर्शियल photography करना चाह रहे हैं। तो ये जो एक तरह का वर्क फ्लो है दोस्तों, ये बहुत ही आपके शूटिंग के जो प्रोसेस को बहुत आसान बना देता है और आपका जो स्क्रीन है मोबाइल का, ये एक बड़ा स्क्रीन बन जाता है बगैर किसी तारों को जोड़े हुए दोस्तों। सिर्फ आपको एक टेदर केबल की ज़रूर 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 ज़रूरत पड़ेगी आपके लैपटॉप को कनेक्ट करने के लिए। तो उम्मीद है दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ये टेक्निक आपको पसंद आई होगी। इससे जुड़े कोई भी सवाल हैं तो आप मुझे कमेंट करके नीचे ज़रूर पूछिएगा, मैं कोशिश करूंगा उनके जवाब देने की। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.